और बच्चा लोग कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा करने। आज हम वो रेसिपी लाए हैं जिसे आप बहुत दिनों से मिस कर रहे हैं। काफ़ी टाइम हो गया आपको रेस्टोरेंट ढाबे का खाना खाए हुए। तो रेस्टोरेंट या ढाबे में हम कहीं भी जाते हैं, सबसे पहले कॉम्प्लीमेंट्री हमें चटनी, सॉस और साथ में सिरके वाले रेड Onion मिलते हैं। यकीन मानिए जिन्हें पसंद है उन्हें तो बेहद पसंद आते हैं। जब तक खाना हमारा आए आए, हम जब तक ऑर्डर करें करें, तब तक हम प्याज ही खाना शुरू कर देते हैं। ऐसे प्याज को तो बनाना बनता है। तो सबसे पहले हमें इस प्याज को बनाने के लिए प्याज चुनने होंगे छोटे-छोटे। जितने छोटे होंगे उतने उसमें मिठास होगी। इसको बेबी Onion कहते हैं। अगर आपको इमरजेंसी बनाना है तो बड़े प्याजों को छोटे-छोटे पीस करके भी बनाया जा सकता है। मेरे पास आज छोटे प्याज हैं तो उन्हें मैंने छील लिया है। छीलने के बाद हमें क्या करना है, एक रूट वाला पार्ट होता है, एक शूट वाला पार्ट होता है। जो रूट वाला पार्ट होता है उसका ऊपर का पीस हटा देना है, वो हमें कभी नहीं खाना चाहिए। जो शूट वाला पार्ट होता है उसे हमें चार मतलब दो तरफ से कट करना है, जैसे वो छोटा सा चार पीस दिखने लगे, लेकिन सबको अलग-अलग नहीं करना है, बस कट लगाना है हमें। बस कट लगाने के बाद उन्हें अलग रख लेते हैं हम पानी में। एक कांच का कोई भी जार ले लीजिए, वैसे ये प्लास्टिक के जार में भी बन जाएगा, पर कोशिश कीजिए कांच का जार ज़्यादा अच्छा होता है। अब मैं ले रही हूँ एक पैन, इस पैन में एक चम्मच चीनी डाल रही हूँ। ये खास रेस्टोरेंट ढाबे की रेसिपी है, इसे सीक्रेट है, इसे हमें भी इस तरीके से फॉलो करना चाहिए। अब इसका बनाना है हमें कैरेमल। धीमी आंच पे इसे आप इसे गोल्डन कलर आने तक, Sugar पिघलने तक बनाइए। Sugar पिघलने के बाद हल्का गोल्डन कलर आया। अब मैंने इसमें एक कप पानी डाल दिया है। एक चम्मच चीनी डालने से इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा और वो भी कैरेमल वाला स्वाद बहुत ही बढ़िया। अब इसमें डाल देती हूँ मैं दस बारह काली मिर्च, एक चम्मच जीरा, एक डाल रही हूँ तेज पत्ता। इन सबको मैं उबाल लेती हूँ। ये सब मैं इसलिए कर रही हूँ कि इससे इनका क्या होता है, प्याज खराब नहीं होता और एक बढ़िया सुगंध आती है। अब इस पानी को हम ठंडा कर रहे हैं। प्याज को मैं एक जार में भर देती हूँ, कांच के जार में ज़रूर भरिए, हो सके तो आप कांच में भरिए, वरना प्लास्टिक में चल सकता है, पर कोशिश यही कीजिए कि चीनी मिट्टी या कांच में भरिए। अब इसमें हरी मिर्ची भी डालिए। ये हरी मिर्ची भी सिरके वाली बहुत अच्छी बनती हैं। अगर आप ज़्यादा पसंद करते हैं तो इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में हरी मिर्च डाल दीजिए। मैं अभी पाँच छः ही डाल रही हूँ। अब नॉर्मल इसमें पानी डाल दीजिए और आधा कप इसमें डाल दीजिए सिरका। अब जो ये पानी हमने ठंडा कर रखा है उसको भी छान के डाल देते हैं। काली मिर्च, जीरा अंदर नहीं जाना चाहिए, बस उसका फ्लेवर ही चाहिए। अब इसमें हमें कलर चाहिए। कलर के लिए चुकंदर जो होता है ना, Beetroot, उसको तीन चार पीस कट करके डाल दीजिए। बस ये लीजिए आपके सिरका अनियन, आपका विनेगर जो अनियन है, sirke wala pyaz है, वो बनकर तैयार हो गया। अभी इसको कलर आने में कम से कम 24 घंटे चाहिए। अभी मैं इसको उठा के फ्रिज में रख देती हूँ। आपको मैं 24 घंटे बाद दिखाऊंगी, एक दिन बाद ये कितने प्यारे से हो जाते हैं। मेरे हाथों में भी Beetroot का कलर आ गया है। ये Beetroot बहुत हेल्दी भी होता है, कलर भी बहुत अच्छा देता है। इसे मैं फ्रिज में रख देती हूँ। 24 घंटे बाद मैं आपको इसे जार को निकाल कर दिखा रही हूँ। आप भी चकित हो गए ना इसका कलर देख के, कितना प्यारा कलर है। वो कलर पहले जरा सा लाइट सा आया, लेकिन अभी पूरे नस नस में कलर भी आ गया और फ्लेवरफुल भी हो गई है। तो अब इस अनियन को आप खा खा सकते हैं, इसकी मिर्ची को आप खा सकते हैं, किसी को भी सर्व कर सकते हैं। आपको इन रेस्टोरेंट वाले अनियन की ज़रूरत थी ना, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।